दोस्तों, हम लोग पैसा कमाने के लिए सुबह से लेकर शाम तक समय निकाल लेते हैं, लेकिन जब अपनी सेहत का ध्यान रखने की बात आती है या फिर सही डाइट लेने की या फिर योगा एक्सरसाइज करने की बात आती है तो हम एक ही चीज कहते हैं कि हमारे पास समय नहीं है। दोस्तों, मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं कि अगर आप आज अपनी सेहत के लिए समय नहीं निकालते तो कल की डेट में आपका शरीर बीमार हो जाएगा। तो ऐसे में आपके पास पछताने के सिवाय कुछ नहीं रहेगा। तो अच्छा है कि आप आज से ही अपनी सेहत को हेल्दी बनाने के लिए समय जरूर निकालें। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताऊंगा जो आपके शरीर की 80 बीमारियों को ठीक कर सकती है और यह चीज बहुत ही सस्ती है, लेकिन गुणों का खजाना है। हर किसी को यह आसानी से मिल जाएगा और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक कोई भी इसे ले सकते हैं और ये चीज दोस्तों खराब होने वाली नहीं है। ayurveda की किताब अष्टांग हृदयम, जिसे महर्षि वाग्भट ऋषि जी ने हजारों साल पहले लिखी थी, उसमें इस चीज को औषधि कहा गया है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ चूने की, जिसे पान में लगाकर खाया जाता है। आप इसे पान की दुकान से आसानी से ला सकते हैं, ये बहुत ही कम कीमत में मिलता है। लेकिन इस चूने में ऐसा क्या है जो हमारी बॉडी के 80 रोगों को दूर करता है? तो चलिए दोस्तों, जानते हैं चूने के फायदे के बारे में। दोस्तों, श्री राजीव दीक्षित जी ने भी अपने वीडियो में कई बार चूने के फायदों के बारे में जिक्र किया है, तो आइए विस्तार से देखते हैं चूने के फायदे। दोस्तों, चूना जिसे इंग्लिश में लाइमस्टोन कहते हैं, ये चूना आपको पान की दुकान से मिल जाएगा। हमारी बॉडी में तीन तरह के दोष होते हैं। आज की मेडिकल साइंस इसके ऊपर आधारित नहीं है, लेकिन हमारी पुरानी मेडिकल साइंस यानी कि हमारा ayurveda इस चीज पर आधारित है। हमारी बॉडी के तीन दोष होते हैं, वात, पित्त और कफ। आजकल अगर आप देखें तो हर घर में ढेरों बीमारियां हैं, लेकिन अगर आप इन सारी बीमारियों को कैटेगरी वाइज रखना चाहें तो सिर्फ तीन कैटेगरी में आप इन्हें डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि वात, पित्त और कफ। तो अगर आपको कोई बीमारी है तो इसका मतलब है कि या तो आप वात, पित्त या फिर कफ, तीनों में से कोई एक आपके शरीर में बढ़ चुका है। और आपके घर के किचन में जितने मसाले हैं वो सभी मसाले हमारे वात, पित्त और कफ को बैलेंस कर सकते हैं। अब जो मैं चूने की बात कर रहा हूं, यह वात दोष को बैलेंस करता है। अब आप सोचेंगे कि वात दोष क्या है, तो मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में बताता हूं। वात यानी कि वायु, वायु यानी कि गैस। अगर आपके पेट में ज्यादा वायु यानी कि गैस बनती है तो इसे वात दोष कहते हैं। अब ये वात दोष होता क्यों है और वात दोष से क्या प्रॉब्लम होती है, उसके बारे में मैं आपको बताता हूं कि वात दोष क्या होता है। हमारी बॉडी में ज्यादा गैस का बनना, पेट में ज्यादा गैस बनती क्यों है? हमारे पेट के खराब होने की वजह से या हमारे गलत खान पान के कारण। अब ये जो गैस बनती है ये किस तरह से प्रॉब्लम पैदा करती है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके पेट में गैस बन रही है तो आप सोचेंगे कि शायद ये छोटी सी प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपके पेट में गैस है तो ये गैस आपके पेट से होते हुए आपकी बॉडी के अलग-अलग अंगों में सर्कुलेट कर सकती है।
अब ये गैस जहां भी टकराएगी उस बॉडी पार्ट में पेन होने लगेगा। मान लीजिए आपके घुटनों में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, शरीर में किसी भी हिस्से में दर्द है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका वो बॉडी पार्ट खराब है। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी का वात दोष बढ़ा हुआ है। सिर्फ आपको अपनी गैस की प्रॉब्लम का इलाज कराना है, अपने पेट का इलाज कराना है। इतना करने से ही आपकी बॉडी के सभी तरह के दर्द ठीक हो जाएंगे। नहीं तो आप अपनी बाजू के दर्द के लिए अलग टैबलेट लेंगे, सर दर्द के लिए अलग, घुटनों के दर्द के लिए अलग। लेकिन दोस्तों, ज्यादातर केसेस में इन सभी तरह के दर्द के पीछे का कारण वात दोष का बढ़ना ही होता है। इसलिए वात दोष का इलाज कराना बहुत ही जरूरी होता है। वात दोष के बढ़ने से आपका शरीर मोटा होने लगता है, पेट फूलने लगता है। तो ऐसे में आप चूने के जरिए वात दोष को दूर कर सकते हैं और अपनी बॉडी का वात को बैलेंस कर सकते हैं। तो पहले जानते हैं चूना खाना किस तरह से है और कितनी मात्रा में खाना है। इसे बच्चे से लेकर बूढ़ों तक को दिया जा सकता है, लेकिन इसे लेने का तरीका मालूम होना चाहिए। अगर सही ढंग से नहीं लेंगे तो आपकी बॉडी प्रॉब्लम में आ सकती है, क्योंकि चूना कैल्शियम होता है और अगर कैल्शियम को ज्यादा ले लिया जाए तो ये हमारी किडनी या फिर गाल ब्लैडर में स्टोन पैदा कर सकता है। इसलिए पहले समझते हैं कि चूने को लेना किस तरह से है। छोटे बच्चों को 500 मिलीग्राम और बड़े लोगों को एक ग्राम यानी कि 1000 मिलीग्राम तक चूना एक दिन में ले सकते हैं। और इस चूने को आपको कभी भी अपने मुंह में नहीं रखना है। चूने को लेने का सबसे बढ़िया तरीका है, या तो आप इसे पानी में घोल कर लें या फिर इसे दही में घोल कर लें, या आप चाहें तो इसे अपने सब्जी या फिर छाछ में घोल कर भी ले सकते हैं। चूने को आप दिन में कभी भी ले सकते हैं। आप चाहें तो इसे दाल में भी मिक्स करके घोल कर ले सकते हैं। यह आपकी बॉडी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दोस्तों, अगर आप लगातार तीन महीने चूने का सेवन इस तरह से करते हैं, यानी कि छोटे बच्चे आधा ग्राम और बड़े बच्चे एक ग्राम चूना हर रोज लेते हैं, तो इससे आपकी बॉडी के जो रोग दूर होंगे उसके बारे में बताता हूँ। दिमाग को तेज करने में चूना बहुत ही अच्छा है। जिनका दिमाग कमजोर है या फिर कोई चीज पर आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेशन नहीं हो पा रही है, तो ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। चूना हर रोज खाने से दिमाग तेज होता है और मेमोरी शार्प होती है। छोटे बच्चों को अगर हाइट बढ़ानी हो तो चूने से अच्छा और कुछ है ही नहीं। आजकल टैबलेट्स का जमाना है, इसलिए सभी लोग किसी न किसी तरह के सप्लीमेंट्स, टैबलेट्स लेते ही रहते हैं। कोई कैल्शियम की टैबलेट लेता है तो कोई मल्टीविटामिन लेता है। दोस्तों, अगर आप चूने का सेवन कर रहे हैं तो आपको ये सिंथेटिक कैल्शियम लेने की जरूरत नहीं है। या फिर अपने बच्चों की हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो उनके कैल्शियम की गोली की जगह चूना खिलाइए। चूना खाने से उनकी हाइट तीन महीने के अंदर ही बढ़ने लगेगी। अगले फायदे की बात की जाए तो इसके अलावा शरीर की सबसे कॉमन बीमारी है दांत का दर्द और दांतों की सेंसिटिविटी होना।
आजकल की हमारे खाने पीने में कैल्शियम है ही नहीं। पुराने जमाने में दूध अच्छी क्वालिटी का था, इसलिए बॉडी में कैल्शियम की कमी नहीं होती थी। लेकिन आजकल जो दूध आ रहा है उसमें भी कैल्शियम उतने मात्रा में नहीं है, इसलिए हमारे बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है और इस कमी से दांतों का दर्द एक कॉमन सी प्रॉब्लम बन जाती है और इसके लिए हम लोग पेन किलर्स लेते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, कभी कभार डॉक्टर के पास जाकर दांतों को डेट भी करवाते हैं और दांत को डेट करवाने में हजारों का खर्चा भी होता है और दांतों की मजबूती भी खत्म हो जाती है। इसलिए अगर आपके दांतों में दर्द है या फिर दांतों में सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम है तो सबसे अच्छा है आपको चूना खाना चाहिए। लगातार तीन महीने चूना इस तरह से खाइए, आपके दांतों से जुड़ी हुई सारी बीमारियां जड़ से खत्म हो जाती है। तो दांतों के दर्द के लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। इस उपाय को आप लगातार तीन महीने करके देखिए, आपके दांतों के दर्द की समस्या जिंदगी भर नहीं होगी। इतना ही नहीं दोस्तों, चूना गठिया में सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है। आजकल अर्थराइटिस की प्रॉब्लम बहुत बढ़ गई है। इसका वजह है हमारा व्यायाम ना करना और बॉडी में कैल्शियम आयरन की कमी होना। दोस्तों, अगर आप चूने का सेवन कर रहे हैं तो आपके घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द कुछ ही दिनों में बिल्कुल गायब हो जाएगा। अगर आपके जोड़ों में बहुत दर्द रहता है तो आप लगातार तीन महीने तक चूना खाकर देखिए, आप देखेंगे कि आपके घुटनों का दर्द तीन महीने में ही गायब होने लगेगा और आपको किसी भी तरह से नी रिप्लेसमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। गठिया के लिए और जोड़ों के दर्द के लिए चूने से अच्छा और कुछ भी नहीं है। इसके बारे में श्री राजीव दीक्षित जी ने भी अपने वीडियो में कई बार बताया है। इसके अलावा अगर आपका लीवर कमजोर है, यानी कि आपको अक्सर जॉन्डिस होता रहता है, यानी कि पीलिया होता रहता है, तो आपके लिए चूना बहुत ही अच्छा है। चूना दोस्तों लीवर को मजबूत करता है और हमें जॉन्डिस जैसे खतरनाक बीमारी से आराम देता है। अगर आपको कभी पीलिया हो जाए तो आपको गन्ने के रस में चूना मिलाकर पीना है। जी हाँ, लगभग एक ग्राम चूना अच्छे से मिक्स करना है और लगातार पीना है। ऐसा लगातार एक महीने करने से ही आपका लीवर मजबूत हो जाएगा और पीलिया जड़ से खत्म हो जाता है। इसके अलावा चूना का एक और जबरदस्त फायदा है, ये पुरुष और महिलाओं दोनों में इनफर्टिलिटी के प्रॉब्लम को दूर करता है। जी हाँ, अगर मेल्स में स्पर्म काउंट की कमी है तो चूना तीन महीने में स्पर्म काउंट को डबल कर देता है। महिलाओं में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, अंडों की कमी है तो चूना दीजिए, इससे अंडे बढ़ने लगेंगे और गर्भाशय से जुड़ी दूसरी प्रॉब्लम्स भी खत्म हो जाएंगे। अगर आपको डॉक्टर ने कहा है कि आप मां नहीं बन सकती हैं तो आप घबराइए नहीं, तीन महीने के लिए चूना खाकर देखिए, आपकी इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम जड़ से खत्म हो जाएगी। इसके अलावा प्रेग्नेंट लेडी के लिए चूना खाना बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि प्रेग्नेंट लेडी अगर चूना खाती हैं तो इससे बच्चे का मानसिक विकास बहुत तेजी से होता है और बच्चा स्वस्थ भी होता है। अगर आप लगातार नौ महीने प्रेग्नेंट लेडी को अनार के रस में चूना मिलाकर देते हैं तो डिलीवरी भी नॉर्मल होगी और बच्चा भी स्वस्थ पैदा होगा और जो बच्चा पैदा होगा वो इंटेलिजेंट भी होगा और वो अपनी पूरी जिंदगी कभी कोई बीमारी का शिकार नहीं होगा। तो दोस्तों, चूना जरूर अपने डाइट में शामिल कीजिए और स्वस्थ रहिए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।